हमने ऐसा तोह नहीं मान सकते कि केवल एक शुगर ही एक रीजन रहेगा देंटल केरीज का नहीं एक्षिवले देंटल केरीज एक मल्टी फैक्टोरियल डिजीज है जिसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं हेलो फ्रेंट्स मेरे नम्र अमित पाले शरे मैं एसे इंट्रनेशनल ऑस्पिटल जी के बन में सीनिय डेंटल सरजन हूँ आज हम बहुती common topic पर बात करेंगे, दातों में सडन होना, दातों में कीडा लगना, क्या ये वाके में कीडा होता हो जो दातों में लगता है, इसको कहती क्या है, इसका कालन क्या है, और इसके बचाब क्या है, उससे पहले सबसे पहले हम ये जानेंगे, आखिर दात होता क्या है दान्त है हमारे शरेर से यह मजबूत हड्ड़ी होति है जो कि 3 लियर की बनी होती है पहली लेक इनैमल जो की वाइड कलरे हो च которой होती है जो दोसरी लेक टेनी जो कि यलो कलरे को देडी के नीचे होती है फोई नहीं है जोकि लोगवे को मन में एक मित होता है जोकी यह कोई एक दांतों में कीड़ा होता है यह एक Dental Fiction है एक Bacteria के थ्रू होता है क्यों कि बैक्ट्रिया थ्रू होता है क्योंकि बैक्ट्रिया अपनी निकेट आई से नहीं देख सकते हैं तो यह जो देंटल केरी इसको कॉस करने वाला बैक्टिया उसका नाम होता है इस टेप्रो कॉकस मुटन जो कि यह देंटल केरी इसको करने में हैल्प करता है इसका मैं सिंपल सी अगर आप से बात करूं तो आप इसको एसे समझ सकते हैं कि आपने देखा हुआ कि लकडी होती है वोड वोड के इंदे टर्माइट जिसको मोलते दीमक लगती है तो पहले वो छोटा सा कभी है आपको एक चोटा सा स्वाट होल सा देखेगा पर आपने कभी नोटिस करा होगा दो तीन महीने माद अगर हम देखें जराब इसको टच करते हैं तो बहुत होलो केविटी यह लकडी को पूरा खोकल कर दीती है तो डेंटल केरिस कुछ इसी तरीके से होती है तो इसका प्रमुक कार है जो कि मैं दांत की सर्फेस पर जमा हुआ है उस पर आकर यह बेक्टिय एक करता है वहां पर जाकर एक एक असे बनाता है यह असे रिस्पोंसबल होता है इस के लिए तो बहुत सारे कारण हो सकते हैं इसके पांच कारण देखे गए हैं सबसे पहला बैक्टियर काउंट ज इसके पांच करता है तो हमको यह देखना होता है सलाइबा के अंदर हमारे इस टॉप्त और मुंटर्श लेवें जो चांट है था एक कारण हो सकता है बैक्टियर केरी सका सेके और टाइप अपफ फूट किस तरीके कर मां खाना खाती है इस्टीकी फूड है शुगरी हुआ है कि salivation बहुत ही कम होता है तो वहां पर डेंटल करीज होने का चांसे तो आपने देखा हुआ जो पेशेंट्स कीमो थेरपी लेते हैं या प्रेगनेंसी जिस तेम नहीं कंसीव होती है उस टेम पर कि salivation बहुत कम हो जाता है कभी-कभी किसी का पर कीमो थेरपी और डेडियो थेरपी में तो हमेशा स्लाइवेशन कम होता है तो डेंटल करीज होने के चांसे सब ज़्यदा बढ़ती है तो हम देखेंगे फ्लॉराइड कंटेंट्स फ्लॉराइड एसेंशल मिननल्स है जो कि हम बच्चों कर थे सब्च्ञत तक सुझेवाली बात है कि वह शुवह से लेकर रात तक बीज में कितने टापाँ चॉक्टे शुवह नहीं कर रहे तो पैंट्स को द्यान देने चाहिए उंको बिश करना चायए तो जितने एक्सलिदों चांस मीलेका इसे प्रडूस का नेका और चांसेस उसके बढ़ती हैं, तो यह कुछ कारण हैं जिससे डेंटल केरीज होती हैं, अब हम बात करेंगे इसके मैनेजमेंट के, इसको बचाफ कैसे जाता है, गेरेलू, जो हम डेली रूटीन होता है, हमको कहा करना है, अपना ओरल हीजीन मेंटेन करना है, पैरेंट्स को कि जब डीप होती है, जब आपको सिम्टम साने चाल रहते हैं, कि आपने कभी कुछ मीटा काया, इस पैन आपको गुना होता है, तो ऐसी कंडिशन में आपको आपको अपने नियरवाई डेंटिस को विजट करना चाहिए, वो लोग वहां पर जाके इसकी, उसको उसको उसक करते हैं, यह तरीका है, बच्चों के अंदर हम लोग फूराइड अप्लीकेशन होते हैं, जय वो लगा जाते हैं क्योंकि फूराइड की प्रॉपर्टी ऐसी होती है, जब वो उसके उपर लगा जाती है, तो जो इनामेल के इनदर जो हैडो अपटाइज क्रिस्टल होती है जो फूराइड के टच में आते हैं, वो फूराइड में कनवर्ट होती हैं, जो की बहुत हाड सबस्टेंट होता है, और इट इनिविट्स बैक्ट्रियर टू ग्रो दिया, तो यह सारी चीज हैं, जिसके काल यह कैविटी आपको होती हैं, आशा करता हूं, आपको डेंटल क इसके बारे में दिवी जान करी, समझ में आईएंगे, और आपको जो भी से रिलेटिक कुछ भी क्वेरी से, तो आप हमको कभी भी कॉल कर सकते हैं, दन्यवाद।